नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर मैं आपका स्वागत करता हूं Fantasy Winning 11 YouTube channel पर। और हमेशा की तरह आशा यही है कि आपके चेहरे पर मुस्कान होगी। भाइयों, आज हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं इंग्लैंड वुमेन और इंडिया वुमेन दोनों ही टीमों के बीच खेले जाने वाले पहले टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मुकाबले को। जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं, टीम इंडिया इंग्लैंड गई हुई है और यहाँ पर तीन टी ट्वेंटी और तीन ओडीआई मुकाबले खेलने वाली है। दोस्तों ये मुकाबला जो पहला होने वाला है ये भारतीय समय अनुसार शाम को साढ़े ग्यारह बजे से खेला जाना है। दोस्तों बात करें सबसे पहले वेन्यू के बारे में तो रिवर साइड में ग्राउंड में ये मुकाबला खेला जाना है। हालांकि दोस्तों इस ग्राउंड के बारे में बात करें तो दो हज़ार सत्रह के बाद से यहाँ पर मुकाबले नहीं हुए हैं, यानी जो दो मुकाबले वुमेन्स क्रिकेट ने खेले हैं दो हज़ार सत्रह के पहले खेले हैं। यानी इन दो मुकाबलों की यदि बात करें तो दोस्तों बैटिंग बाद में करने वाली टीम ने ये दोनों ही मुकाबले जीते हैं। और ऐसे में हाईएस्ट स्कोर की बात करें दोस्तों तो इक्यानवे रहा है और इक्यासी का एवरेज रहा है। लेकिन दोस्तों इनके इन आंकड़ों के आधार पर हम आज की टीम तैयार नहीं करने वाले हैं। हम जो भी टीम तैयार करेंगे दोस्तों वो वार्म अप मैच पर करने वाले हैं, क्योंकि टीम इंडिया दोस्तों कुछ दिन पहले यहां पर पहुंच गई थी और इंग्लैंड के डोमेस्टिक टीम के सामने इन्होंने अपना एक वार्म अप मैच खेला है। और इस ये वार्म अप मैच हालांकि पूरा नहीं हो पाया है क्योंकि बारिश आ गई थी, लेकिन इससे काफ़ी कुछ अनुमान के आधार पर हम अपनी टीम तैयार कर कर चल सकते हैं। दोस्तों छह सितंबर को ये मुकाबला खेला गया था, यानी कि चार दिन पहले ये मुकाबला खेला गया था। यानी आज का जो मैं आज का जो वेदर है वो एकदम क्लियर रहने वाला है। दोस्तों इस मुकाबले की बात करें तो टीम इंडिया ने एक सौ उनचास रन यहाँ पर बनाए हैं, यानी रन बन रहे हैं। हालांकि दोस्तों दस के दस विकेट टीम इंडिया के यहाँ पर गिर गए थे और ये दस के दस विकेट इंग्लैंड के जो डोमेस्टिक बॉलर हैं दोस्तों, फास्ट बॉलरों ने ये विकेट निकाल कर दिए थे। जब इंग्लैंड की बैटिंग आई दोस्तों तो दो ओवर टीम इंडिया ने फेंक पाए, ऐसे में एक विकेट जो निकाल कर दिया वो दीप्ति शर्मा ने निकाल कर दिया है। यानी कि दोस्तों टॉस जीतने वाला कप्तान यहाँ पर पहले बॉलिंग का फैसला लेने वाला है और दोस्तों फास्ट बॉलरों को इस ग्राउंड पर मदद मिलने वाली है और इसी के आधार पर हम अपनी टीम तैयार कर कर चलने वाले हैं। दोस्तों बात करें दोनों ही टीमों के रिसेंट मुकाबलों के बारे में तो इंग्लैंड की टीम दोस्तों पिछले दोनों मुकाबलों में हारी है, इसके पहले के तीनों मुकाबलों में इन्हें जीत मिली है। वहीं टीम इंडिया दोस्तों पिछले पिछले फाइनल मुकाबला हारा था, कॉमनवेल्थ गेम्स का जो फाइनल था ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ टीम इंडिया ने हारा था। हालांकि उसके पहले टूर्नामेंट काफ़ी अच्छा टीम इंडिया का रहा था। हेड टू हेड मुकाबलों की बात करें तो तेईस मुकाबले दोनों ने आपस में खेले हैं, सत्रह मुकाबले इंग्लैंड ने जीते हैं और नौ ही छः ही मुकाबले टीम इंडिया ने यहाँ पर जीत पाए हैं। पिछले चार मुकाबलों की बात करें तो टीम इंडिया ने दो मुकाबले जीते हैं और इंग्लैंड ने भी दो मुकाबले जीते हैं। यानी जहां से देखें तो लगभग दोनों ही टीमें समान रहने वाली हैं। और सेमीफाइनल का मुकाबला दोस्तों आपको याद होगा, सेमीफाइनल ने हमने इंग्लैंड को हराया था। दोस्तों कॉमनवेल्थ गेम्स का वह मुकाबला था, सेमीफाइनल में हमने इंग्लैंड को हराकर फाइनल ऑस्ट्रेलिया से यहाँ पर खेला था। तो शुरुआत करने वाले हैं दोस्तों, और सबसे अच्छी बात दोस्तों, सबसे अच्छी बात ये रहने वाली है कि टॉस के बाद जो फाइनल अपडेट हम आपको देने वाले हैं, खासतौर पर पिच रिपोर्ट का, वो हम TELEGRAM CHANNEL पर प्रोवाइड कराएंगे। डिस्क्रिप्शन में इसका आपको लिंक मिलेगा, बड़ी आसानी से आप वहां से हमसे जुड़ जाएंगे। दोस्तों वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक अवश्य करिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। दोस्तों वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहने वाली है। और वीडियो पसंद आए दोस्तों तो वीडियो को लाइक अवश्य करिएगा। तो शुरुआत करते हैं, सबसे पहले बात करेंगे अपन इंग्लैंड वुमेन के बारे में। तो इंग्लैंड वुमेन के लिए डैनी वेट दोस्तों ओपन करने आने वाली हैं। 132 मैचों का इन्हें एक्सपीरियंस है, 2107 रन इन्होंने बनाए हैं और 21 के एवरेज से ये रन करती हैं। 124 रन इनका हाईएस्ट स्कोर रहा है। दोस्तों 45 मैचों में ये 46 विकेट निकाल कर दे चुकी हैं, लेकिन ध्यान देने वाली बात यह है कि पिछले 40 मुकाबले प्लस यानी 40 से ज़्यादा मुकाबलों में इन्होंने बॉलिंग नहीं की है, यानी रिसेंट 40 मुकाबले जो इन्होंने खेले हैं वहाँ पर इन्होंने बॉलिंग नहीं की है। तो यानी कि आज के मुकाबले में भी ये बॉलिंग कर कर नहीं देने वाली। पिछले कुछ मुकाबलों की जो इनके द्वारा खेले गए बात करें तो लास्ट मुकाबले में 4, इसके पहले 35, इसके पहले 1, इसके पहले 27, इसके पहले 5 और इसके पहले 30 रन की पारी इन्होंने खेली है। और टीम इंडिया के सामने दोस्तों इनका रिकॉर्ड काफ़ी अच्छा है, क्योंकि पिछले जो 4 मुकाबलों की बात करें तो एक ही मुकाबले में 3 रन बनाए हैं, बाकी बचे हुए तीनों मुकाबलों में शानदार परफॉर्मेंस इनका रहा है। यानी टीम तैयार करते समय आप इन्हें अपनी टीम में शामिल करके जरूर चल सकते हैं। अब बात करें सोफिया डंकली के बारे में तो 31 मैचों में 21 के एवरेज से 305 रन इन्होंने बनाए हैं। पिछले कुछ मुकाबलों में इनका स्कोर अच्छा नहीं है। दोस्तों लास्ट मुकाबले में 8, इसके पहले 19, 19 और 17 रन की पारी इन्होंने खेली है। और टीम इंडिया के सामने भी कोई खास रिकॉर्ड इनका नहीं है, इसलिए इस प्लेयर को आप ड्रॉप कर कर चल सकते हैं, खासतौर पर हेड टू हेड स्मॉल लीगों में। वहीं यदि बात करें दोस्तों अपन एलिसा कैप्से के बारे में तो ऑफ ब्रेक ये बॉलिंग करती हैं। दोस्तों 5 इनिंग में इन्होंने बॉलिंग की है, 7 मैच टोटल खेले हैं और ओवरऑल बात करें तो 5 ही ओवर इन्होंने फेंके हैं, यानी एवरेज देखें तो लगभग 1 से 2 ओवर ही ये आपको कर कर देने वाली हैं। लेकिन नंबर 3 पर बल्लेबाजी कर रही हैं, 7 मैचों में 150 रन किए हैं, 26 का इनका एवरेज रहा है। टीम इंडिया के सामने एक ही मुकाबला खेला है, यहाँ पर दोस्तों 13 रन इन्होंने बनाए हैं और कोई विकेट इनको नहीं मिला है। दोस्तों पिछले कुछ मुकाबलों से ही ये बॉलिंग कर रही हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं 6 मुकाबलों के रिकॉर्ड हमने लिखे हैं। यहाँ पर लगभग लगभग हर मुकाबले में इनके बल्ले से स्कोर हुआ है और दोस्तों बॉलिंग की है पर विकेट अभी तक नहीं मिला है, एक ही विकेट इनको मिला है। तो ऐसे में नंबर 3 पर आ रही हैं तो ये प्लेयर हमारे लिए इंपॉर्टेंट रहने वाली हैं और हम इन्हें अपनी टीम में शामिल जरूर करने वाले हैं क्योंकि इनके रिसेंट फॉर्म अच्छा रहा है। अब बात करें दोस्तों नेट शेवी, नेट शेवियर के बारे में, नंबर 4 पर ये बल्लेबाजी करने आने वाली हैं। सबसे अच्छी बात राइट टाइम मीडियम ये गेंदबाजी करती हैं। तो ऐसे में दोस्तों आपने देखा है, हमने शुरू में बताया है कि फास्ट बॉलरों को मदद मिलने वाली है, तो सेवियर हमारे आज के मैच में कैप्टन और वाइस कैप्टनसी की भूमिका निभाने वाली है, क्योंकि 96 मैचों का 99 मैचों का एक्सपीरियंस है, लगभग 2000 रन ये कर चुकी हैं, 25 का इनका एवरेज रहता है। दोस्तों 96 इनिंग में इन्होंने गेंदबाजी की है, मतलब हर मैच में ये बॉलिंग करती हैं, लगभग 4 ओवर ये कवर कर कर देने वाली हैं, 76 विकेट निकाल कर दे चुकी हैं और 19 का इनका स्ट्राइक रेट है, मतलब हर मैच में इनका एक विकेट रहता है। ओवरऑल बात करें तो दोस्तों बल्ले से लगातार स्कोर कर रही हैं। लास्ट मुकाबले में 27 दोस्तों इसके पहले 41 रन की पारी खेली है। बाकी दोस्तों विकेट की बात करें तो पिछले कुछ मुकाबलों से लगातार विकेट भी निकाल कर दे रही हैं। और ख़ास तौर पर बात करें इंडिया के सामने, दोस्तों इंडिया के सामने 55 रन, 45 रन और 41 रन की ती चार मैचों में तीन बड़ी पारियां आई हैं। वहीं विकेटों की बात करें तो हर मैच में इनका विकेट रहा है। और आज वैसे भी फास्ट बॉलर को पिच सपोर्ट करने वाली है, तो ऐसे में दोस्तों ये प्लेयर हमारे लिए और भी इंपॉर्टेंट होने वाली है, खासतौर पर कैप्टन और वाइस कैप्टनसी के लिहाज से। अब बात करें एमी जोन्स के बारे में, 100% हम इसी प्लेयर के साथ अपनी टीम तैयार करेंगे, क्योंकि दोस्तों पांचवें नंबर पर बल्लेबाजी कर रही हैं और टीम इंडिया के जो विकेट कीपर हैं वो दोस्तों आठवें और नौवें नंबर पर बल्लेबाजी करते हुए दिखने वाली हैं, इसलिए हम एमी जोन्स को ही अपनी टीम में शामिल करेंगे। तिहत्तर मैचों में बाईस का एवरेज है दोस्तों और लगातार टीम के लिए अच्छा स्कोर भी कर कर दे रही हैं। टीम इंडिया के सामने दोस्तों जब भी बैटिंग आई है इन्होंने स्कोर कर कर दिया है। पिछले चार मुकाबलों में ठीक ठाक स्कोर इनका रहा है। अब यहाँ से देखें तो छठवें नंबर के बल्लेबाज दोस्तों माइया बौशीर के बारे में बात करने वाले हैं। राइट हैंड बैटिंग ये करती हैं, ग्यारह मैचों में 83 रन इनके बल्ले से निकले हैं, तो इस प्लेयर को हम ड्रॉप कर कर चलने वाले हैं, क्योंकि दोस्तों इसके पीछे दो वजह रहने वाली है। पहली चीज़ तो ये बॉलिंग पिछले कुछ मुकाबलों से इन्होंने बिल्कुल भी बॉलिंग नहीं की, यानी ओडीआई में करती हैं, टी ट्वेंटी में ये बॉलिंग नहीं करती हैं। पहली चीज़ तो ये क्लियर हुई। और दूसरी चीज़ दोस्तों ये क्लियर है कि छठवें नंबर पर बल्लेबाजी कर रही हैं, स्पिन के सामने उतना अच्छा नहीं खेलती हैं, यानी इनकी बैटिंग आने वाली है मिडिल ऑर्डर में, तो वहाँ पर आपको दीप्ति शर्मा, राधा यादव दिखने वाली हैं, तो ऐसे में इनका विकेट जाना निश्चित है, इसलिए इस प्लेयर को आप ड्रॉप कर कर चल सकते हैं। बात करेंगे नंबर सात के बारे में दोस्तों, एक्लेस्टन शानदार गेंदबाजी करती है दोस्तों, हालांकि ऑलराउंडर प्लेयर है लेकिन गेंदबाजी बहुत अच्छी करती है, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स ये बॉलिंग करते हुए टीम इंडिया के सामने दिखने वाली हैं। और दोस्तों पिछले दो मुकाबले जो रहे हैं, ये मुकाबला रहा है नंबर तीन पोजीशन के लिए कॉमनवेल्थ गेम्स में, और इसके पहले टीम इंडिया के सामने जीरो रन जीरो विकेट, तो यानी इसके पहले के मुकाबलों पर ध्यान दीजिएगा दोस्तों, चारों मुकाबलों में शानदार बॉलिंग की है, विकेट निकाल कर दिए हैं। हालांकि टीम इंडिया के सामने कोई खास परफॉर्मेंस नहीं है, लेकिन हेड टू हेड टीमों में आप इनको ड्रॉप कर कर बिल्कुल भी नहीं चल सकते हैं। स्मॉल लीगों में दोस्तों ड्रॉप नहीं करना, ग्रैंड लीग में आप इन पर रिस्क लेकर चल सकते हैं। वही दोस्तों बात करें अपन फ्रेया कैंप के बारे में, तो छः ही मैच खेले हैं, छत्तीस ओवर फेंके हैं और आठ विकेट टीम के लिए निकाले हैं। और सबसे शानदार चीज़ दोस्तों, लेफ्ट आर्म मीडियम ये गेंदबाजी करती हैं, दोनों ही टीमों में शानदार बॉलिंग ये करने वाली एकमात्र बॉलर है जो कि लेफ्ट आर्म बॉलिंग करते हुए दिखने वाली हैं। दोस्तों कैप्टन और वाइस कैप्टनसी के लिए बेस्ट ऑप्शन ये आपको ग्रैंड लीग में रहने वाली है। वही हेड टू हेड में हम इस प्लेयर को लेकर चलने वाले हैं, क्योंकि दोस्तों पिछले छः मुकाबले इन्होंने खेले हैं और जो छः ही मुकाबले टी ट्वेंटी इंटरनेशनल के खेले हैं, एक ही मुकाबला ऐसा रहा है वहां पर विकेट नहीं मिला है, बाकी हर मुकाबले में विकेट निकाले हैं और आठ विकेट टीम के सामने निकाल चुकी हैं। और जो लास्ट मुकाबला टीम इंडिया के सामने कॉमनवेल्थ गेम्स के सेमीफाइनल में खेला था, दो विकेट वहां पर निकाल कर इन्होंने दिए थे। तो बहुत इंपॉर्टेंट पिक है, किसी भी लिहाज से आप देखोगे तो आप इन्हें टीम में शामिल जरूर करने वाले हैं।
अब बात करें ऐसी वोंग के बारे में, सात मैच खेले हैं, बीस ओवर फेंके हैं, लगभग दोस्तों तीन ओवर का इनका एवरेज रहता है, पाँच ही विकेट टीम के लिए निकाल कर दिए हैं। लेकिन आज के मुकाबले की बात करें तो राइट टाइम फास्ट मीडियम ये गेंदबाजी करती हैं। पिछले कुछ मुकाबलों से हालांकि विकेट नहीं मिले हैं कॉमनवेल्थ में, लेकिन दोस्तों टीम इंडिया के सामने भी नहीं मिले हैं। यानी देखें तो थोड़ी बहुत रिस्क आप इस पर ले सकते हैं, पर आज का जो विकेट है उसके हिसाब से बात करें तो बहुत इंपॉर्टेंट पिक रहने वाली है, आप इनको ड्रॉप कर कर नहीं चल सकते। ग्रैंड लीग में आप इन्हें कैप्टन वाइस कैप्टन जरूर ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि डिफरेंट पिक के तौर पर ये काम करने वाली हैं, ज़्यादा लोग इनको कैप्टन वाइस कैप्टन से शामिल नहीं करेंगे, तो अच्छा पिक है, आप इसे लेकर चल सकते हैं। वहीं यदि बात करें अपन सारा ग्लेन के बारे में, लेग ब्रेक ये गेंदबाजी करती हैं, चौंतीस मैचों की बत्तीस इनिंग में एक सौ दस ओवर फेंके हैं, चालीस विकेट टीम के लिए निकाल कर दिए हैं और टीम इंडिया के सामने चार मैच खेले हैं, दो विकेट निकाले हैं। बाकी दोस्तों कॉमनवेल्थ गेम पूरा इंग्लैंड टीम का खराब गया है, तो वहाँ भी इनको विकेट नहीं मिले हैं, इसके पहले टीम के लिए विकेट निकाल कर इन्होंने दिए हैं। देखा जाए यदि दोस्तों टीम इंडिया हालांकि अच्छी खेलती है स्पिनरों को, पर बात करें तो यदि इनकी टीम में जगह बनती है तो निश्चित तौर पर हम इनको लेकर चलने वाले हैं। दोस्तों बात करेंगे कैटी क्रॉस के बारे में, तेरह मैचों में ग्यारह विकेट टीम के लिए निकाल कर दिए हैं। कॉमनवेल्थ इनका खराब गया है, लेकिन इसके पहले इन्होंने लगातार विकेट निकाल कर दिए हैं। टीम इंडिया के सामने बात करें, तीन मैच खेले हैं और चार विकेट टीम के लिए निकाल कर दे चुकी हैं। अच्छा पिक है क्योंकि राइट टाइम मीडियम ये गेंदबाजी करती हैं, बेस्ट बॉलिंग करने वाली हैं। आज हम इन्हें निश्चित तौर पर टीम में शामिल करेंगे। बाकी दोस्तों बेंच प्लेयर से कोई टीम में शामिल होता है तो इसकी जानकारी TELEGRAM CHANNEL पर हम प्रोवाइड करा देंगे। वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक अवश्य करिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करते चलिएगा। दोस्तों अब बात करें टीम इंडिया के बारे में तो शेफाली वर्मा टीम के लिए लगातार ओपन कर रही हैं और आपने पिछले कुछ मुकाबलों से ध्यान दिया होगा शेफाली वर्मा वो शेफाली वर्मा नहीं है जो इनके स्टार्टिंग के मैच थे, यानी आते से ही ताबड़तोड़ पारी ये नहीं खेलती हैं, अब थोड़ा रुक कर खेल रही हैं और दोस्तों रन करती हैं। तो ऐसे में कैप्टन वाइस कैप्टन जरूर आप इनको ट्राई कर कर चल सकते हैं। और सबसे अच्छी बात एक और दोस्तों कि ये पिछले कुछ मुकाबलों से बॉलिंग भी करते हुए दिख रही हैं। हालांकि दोस्तों दो ओवर ही ये करती हैं, पर दोस्तों बॉलिंग कर रही हैं, ऐसे में विकेट निकालती है तो बहुत अच्छा पिक ये हमारे लिए ग्रैंड लीग में भी रहने वाला है। दोस्तों बात करें सैंतीस मैचों में लगभग नौ सौ रन ये कर चुकी हैं, पच्चीस का इनका एवरेज रहता है, सेवेंटी थ्री इनका हाईएस्ट है। वहीं दोस्तों पाँच इनिंग में इन्होंने बॉलिंग की है और ये पिछले कुछ सात से आठ मुकाबले रहे हैं, यहाँ पर इन्होंने बॉलिंग की है, आठ ओवर फेंके हैं, दो विकेट टीम के लिए निकाले हैं। और बात करें इंग्लैंड के सामने दोस्तों लगातार स्कोर इन्होंने किया है, अड़तालीस रन की पारी खेली है, लास्ट मुकाबले में पंद्रह रन की पारी खेली है। और इसके पहले भी दोस्तों ये एक ऐसी पिक है, या कह सकते हैं जैसे आप वीरेंद्र सहवाग को से इनको कंपेयर करते हैं तो कह सकते हैं ग्रैंड लीग में आप इन्हें कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हैं। बाकी हेड टू हेड स्मॉल लीगों में टीम इंडिया टॉस हारकर पहले गेंदबाजी पहले बैटिंग करती है तो वहाँ पर आप इसको ड्रॉप कर कर चल सकते हैं, लेकिन अच्छा पिक है, आपको कोशिश करना है कि इस प्लेयर को लेकर चलें। बाकी दोस्तों स्मृति मंधाना बेस्ट अभी तक परफॉर्मेंस करते हुए आ रही हैं दोस्तों। पीक पॉइंट इनका चल रहा है क्योंकि कॉमनवेल्थ गेम्स काफ़ी अच्छा इनका गया है। और सबसे अच्छी बात दोस्तों, इंग्लैंड के सामने लगातार स्कोर ये करती हैं। पिछले दोनों मुकाबलों में इकसठ और सत्तर रन का स्कोर है। इसके पहले भी बीस और उनतीस का इनका स्कोर है, यानी कैप्टन वाइस कैप्टनसी का बेस्ट ऑप्शन ये आज के मुकाबले में भी रहने वाली हैं। वहीं यदि बात करें रोड्रिक्स के बारे में दोस्तों, कॉमनवेल्थ गेम्स काफ़ी शानदार गया है, छप्पन, चवालीस, तैंतीस रन की पारी खेली है। और सबसे अच्छी बात दोस्तों, इंग्लैंड के सामने भी तीन बड़ी पारियाँ ये खेल चुकी हैं, यानी देखें बेस्ट ऑप्शन हमारे लिए ये रहने वाला है। <clears throat> दोस्तों बात करेंगे हरमनप्रीत <clears throat> दोस्तों बात करेंगे अपन हरमनप्रीत कौर के बारे में। तो टीम इंडिया के कैप्टन होने के साथ साथ ऑलराउंडर प्लेयर दोस्तों इस एक बात का ध्यान हरमनप्रीत कौर के लिए रखिएगा कि ये आपको बॉलिंग कर कर नहीं देने वाली, क्योंकि इंग्लैंड के सामने इन्होंने अभी तक बॉलिंग नहीं की है। दोस्तों जितने भी मुकाबले इन्होंने खेले हैं वहाँ पर बॉलिंग नहीं की है, चाहे दोस्तों कॉमनवेल्थ गेम हो चाहे हेड टू हेड का मैच हो, हालांकि रन कर कर ये जरूर देने वाली हैं। तो कैप्टन वाइस कैप्टनसी से इन्हें बनाने से बचिएगा, खासतौर पर हेड टू हेड स्मॉल लीगों में। बाकी ग्रैंड लीग में आप ट्राई कर कर चल सकते हैं, अच्छा पिक है, लेकर हम चलने वाले हैं। पूजा वस्त्रकार का एवरेज 16 का ही रहता है, 30 मैच खेले हैं, एक सौ पचासी रन किए हैं, 28 इनिंग में बॉलिंग की है और 21 विकेट टीम के लिए निकाल कर दिए हैं। लेकिन पिछले कुछ मुकाबलों की बात करें तो वहाँ पर इनको विकेट नहीं मिले हैं, तो ऐसे में हम इन्हें ड्रॉप कर कर चलने वाले हैं। लेकिन ग्रैंड लीग के लिए अच्छा पिक रहने वाला है, राइट टाइम मीडियम ये गेंदबाजी करते हुए दिखने वाली है और 15 से 20 का स्कोर कर देंगी तो ड्रीम टीम में भी ये शामिल हो सकती हैं। लेकिन हेड टू हेड टीम में दोस्तों हम सबसे एंड में इनका सिलेक्शन करने वाले हैं, यदि जगह बनती है तो टीम में शामिल करने की पूरी कोशिश करेंगे। दीप्ति शर्मा की बात करें दोस्तों, ये पांचवें नंबर पर भी बल्लेबाजी करने आ सकती हैं। लेकिन यदि बात करें दोस्तों तो पिछले कुछ मुकाबलों में अच्छा स्कोर इनका रहा है और वहीं यदि बात करें तो दो मुकाबलों में पिछले कॉमनवेल्थ के दोनों मुकाबलों में विकेट निकाल कर दिए है, एक विकेट सेमीफाइनल और एक विकेट फाइनल में निकाल कर दिया था। बाकी दोस्तों बात करें इंग्लैंड के सामने तो ठीक ठाक स्कोर ये करती हैं, लगभग लगभग not out पिछले तीन मुकाबलों से आ रही हैं और विकेटों की बात करें तो तीन विकेट चार मैचों में निकाल कर दे चुकी है। इसलिए दीप्ति शर्मा एक best option captain vice captaincy का हेड टू हेड स्मॉल लीगों में बन सकती हैं। स्नेहा राणा दोस्तों right arm off break bowling करती हैं, लगातार टीम के लिए विकेट तो निकाल रही हैं, लेकिन इंग्लैंड के सामने चार मैचों में तीन विकेट निकाले हैं और जैसा कि हम बता रहे हैं आज दोस्तों फास्ट बॉलरों की मदद मिलने वाली है, तो ऐसे में आप इन्हें ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन न ट्राई करें, लेकिन हेड टू हेड स्मॉल लीगों में आप इनको ड्रॉप भी ना करें, लेकर जरूर चल सकते हैं। राधा यादव लगातार टीम के लिए विकेट निकालती हैं, लेकिन इंग्लैंड के सामने थोड़ा फ्लॉप होती हैं, पाँच मैचों में दो ही विकेट टीम के लिए निकाले हैं, तो ये एक ऐसी पिक है जिन्हें आप ड्रॉप कर कर चल सकते हैं। दोस्तों भाटिया को हंड्रेड परसेंट हम ड्रॉप करने वाले हैं। वहीं रेणुका सिंह की बात करें, राइट आर्म फास्ट मीडियम गेंदबाजी करती हैं और पिछले कुछ मुकाबलों से बेहतरीन परफॉर्मेंस कर रही हैं। ध्यान दीजिएगा छह मैच जो इन्होंने खेले हैं, एक मुकाबला जो था इंग्लैंड के सामने कॉमनवेल्थ गेम में था सेमीफाइनल मुकाबले में, वहां पर विकेट नहीं मिला है, बाकी लगातार विकेट निकाल रही हैं। Best option captain vice captaincy का ग्रैंड लीग में रहने वाली हैं। हेड टू हेड में हम लेकर जरूर चलने वाले हैं। मेघना सिंह की बात करें तो पांच मैच जिन्होंने खेले हैं, तीन ही विकेट निकाल कर दिए हैं, इंग्लैंड के सामने कोई विकेट नहीं मिला है।
स्ट्राइक रेट छब्बीस का रहता है, मतलब दोस्तों छब्बीस बॉल फेंकने के बाद विकेट मिल रहा है, तो ऐसे में आज के मुकाबले में हम ड्रॉप कर कर चलने वाले हैं। बाकी बेंच स्ट्रेंथ से कोई टीम में शामिल होता है तो इसकी जानकारी TELEGRAM CHANNEL पर प्रोवाइड करा दी जाएगी। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक अवश्य करिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद दोस्तों।